देखे फ्रेंट्स इस सॉक्स को बनाने के लिए सबसे पहले हमने आप यह दो रंग का उन लिया हुआ है यह ब्राइलाउन का सॉक्स वाला उन है यह आपको इसली मार्केट में मिल जाता है अगर आप लोग को ना मिले तो आप लोग कमेंट करके जहां से मैं मंगाती हूं एड़ी वाला प्लस अंगूठे वाला दोनों बताऊंगी एड़ी वाला अंगूठे वाला है सॉक्स बहुत इजी है आप लोग जब बनाएंगे तो बहुत ही सरल है इसको मैंने 5-6 नंबर के लिए बनाया हुआ है तो चलिए इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले लिए यानि 47 फंदे आपने डाल लेना है बॉडर के लिए बनाने के लिए हमने आप देखे दो फंदे दो सीधे की बॉडर बनाई हुई है रिप बॉडर यह देखे बहुत इजी है आप लोग एक उल्टे एक सीधे की भी बॉडर बना सकते हैं यहां पर मैंने चार जादू ताकि आपको कुछ समझ में आये तो यहां पर देखिए मैंने यह बॉडर बनाया है बॉडर बनाने के बाद बॉडर बनाने के बाद फ्रेंट्स देखे हमने आप यह एक दो तीन चार पांच छे छे लाइन के हमने यह दोनों कलर से तीन तीन लाइन दूसरे कलर से ये बनाई की है उसके बार हम यहाँ बनाएंगे देखिए ऐड आपको दीख रही आपको थी कहने-पेडिक Rad 없다 यह बहुत एजी है बिल्कुल से दोनों साइट से आपने उल्टी उल्टी बुनाई करके बनानी है देखिए तब जाके यहां पर हमारा यह अंगोठा बनेगा और यह पंजा वाला पार्ट बनेगा तो बहुत एजी है तो मैं आप लोग को चलिए आज इस्टे बाश्टे बत पावाँगे पीछे की साइट से यह अपने कलर को partly करना है यहां पर देखिए अथे दूसरा कलरे जोड़ ले रहे हैं सभी पनधे को हम उल्टा उल्टा बना रहें ये पीछे की साइड बना रहे थे हम दूसरे से बना रहे हैं बहुत इजी है पहले तो आपने ये से मला लेते हें हम आप लोग को दिखा कि बस लिए बताना था की आप देखे फ्रेंटस हमनेजे एक दो तीन चार चार लाइन पे पर देखे पैरेट क्यों ग्रीण के बनाई है एक दो तीन चार चौथी लाइन हमने ये देखिए यह चॉकलेटी कलर से सेकेंड कलर से बनाई है अब हमारा इतना बनने के बाद आप काउंट कर ले दोनों लाइन मिला के एक दो तीन चार पांच है साथ आठोई लाइन पर हमारी यह एडी बनेगा एडी वाली जो हमारी पॉर्सन हो बनेगा तो देखिए उसको कैसे प्राइब तो यह बनाना है अब यह वाला मारा पार्ट वनेगा देखिए इसलिए इसके सिलाइए नहीं किये ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में कहीं भी प्रॉब्लम ना हो तो यह वाला अब हमारा पार्ट बनेगा सिर्फ बार अरह अब देखिए हंने क्या करना है हम यहाप पे सबसे पहले 12 फंदे मनाएंगे पहले फंदे को हमने स्टेच किया अब देखिये सौरी स्लिप किया दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, जारह, बारह देखिये, कौंट कर लेते एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, तो छे, दुनी, बारह बारह फंदे हमने आपे उतार, भून ले आव हम सलाई को यहीं से पलट लेंगे सिर्फ, देखिये, छे, तो पाल्वल ... मुद को अरए , कॉंट करेंगे दोनों साइट से उल्टा उल्टा से पण कर दोघ्या से ऐसे ने पालून ले ए, ah, और फिर, इसको इसो ढोखा इंगे पाल जूनच, पैर देखियो и बड़न और 이렇게 Finance है है और बहुत अच्छी इसकी फ्रिटिंग आती है एंकल लेंध तक रहती है यह सॉक्स सर्दियां स्टार्ट होने वाले तो आप जरूर इसको ट्राई करें बचे हुए उन से भी बना सकते क्योंकि दोनों साइट से सिर्फ उल्टा-उल्टा ही बुन के बनाना है कहीं भी आप कि यह देखिए हमारी यहां पर दो लाइन हो गए एक दो अभी हमने दस लाइन बनानी है तो चलिए ऐसे ही हम इन ही बारफ अंदे को दस लाइन और बना लेते फिर आप लोग को दिखाते हैं अब देखें फ्रेंट्स हमने यह बारा लाइन यहां पर बनाएगे एक दो तीम चार पांच छे साथ आट नो तस ग्यारफ हार यह टोटल हमने बारा लाइन दोनों साइट से हमारी बारा लाइन यानि बारा दुनी 24 चौविस तलाई आप बनाएंगे दोनों साइट से तो बारा लाइन आएगी अब हमने क्या करने इन फंडेक को बंद करना देखिए फंडेक कीसे करेंगे दोир तर करेंगे फेर इस फंडेक good इन दौनों फंदे को एक साथ बनाएंगे, फिर से इन फंदे को इस पेलाएंगे, देखिए हम इन 12 फंदे को बंद करना हम, भýन से देखिये हैं, बहुत एजी है, इस फंदे अपने ज्यादा लूज नहीं बंद, ज्यादा टैट में बंद करना है, लाश्ट वारें पे एक फंदे बचेंद अब फ्रेंड्स हम इसको ऐसे पलटेंगे यहां फ़ेश्पने के बाद पीछे की साइड से जो हमारे यहां पे चैन दिख रहे हैं टोटल हमने यहां पे 11 फंदे उठाने एक हमारा है बारा तो हम सिर्फ 11 उठाएंगे क्योंकि हमारा यहां 12 उठाएंगे तो हम यहां से यहां से देखे 12 उठाएंगे एक देखें सभी हैं इस देखिएगा बहुत easy है फंदी उठाना इसलिए चैन हमारे यह हमने आप से कहा था को प्रदक्र這邊 तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नौ, इस नौ, फंदे होगे हमारे आपए, दस, एक, अची, यह, दस, और एक यह, ग्यार, तोटल हमारे आपए ग्यारा और एक यह वाला लास्ट वाला जो उनने आपए घटा है था बाल बच्चा था, यह मिला कि हमारे 12 फंदे होगे, अब देखिए इन सभी फंदिकों ने उल्टा-उल्टा बनाना है बहुत इजी है यह हमारा ऐसे आप लोग जरूर बना है जो हमारा फंदा इधर के साइट कम हुआ है वही हमने इधर के साइट से सभी चैन से एक फंदे उठा लिए तो हमारे यहां पर बरावर फंदे हो गया है यह देखिए एक सीज़ आप लोग को यहां पर दिखेगा कि यहां से रगेगा अगर हम ऐसे डारेक्ट बना देंगे तो यहां पर हमारी पोल आ जाएगी जालीज बन जाएगी एक फंदे हमने इसको ऐसे उठा के ग्रीन वाले को और इसी के साथ ऐसे इसी के साथ बना देना है दो फंदे का एक कर देंगे तो देखिए आप यह जालीज सा नहीं बन गया है आप सभी फंदे को हम उल्टा-उल्टा बनाएंगे देखिए देखिए हम इधर पीछे की साथ एक सलाई बना के कंप्लीट कर ली हैं आप क्या करना है देखिए इधर से भी हमने वही एड़ी वाला पार्ट बनेगा तो हम यहां से भी बारफंदे बनाएंगे इस साथ से भी तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारत और एक बारफंदे यह देखिए तो जैसे सेम हमने इस साइड बनाया है यह ऐसे ही बारफंदे का हमने इस साइड भी बनाना है सिर्फ बारफंदे का जैसे घर देखिए दोनों साइड हमारा सेम है यह तो यह चीज हमने इस साइड भी हम ऐसी बनाना है जैसे आप लोग बताएं फिर आप लोग को बताएं बताते हैं कि कैसे बनाना है तो देखे फ्रेंट्स इस साइड भी हमने ये 12 लाइन बना लिए एक बार काउंट कर लेते एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बात तो बारा लाइन इधर भी बन गई हमारी अब हम यह देखे पीछे ही साइड से इस फंदे को यह सबंकि आफे बुनेंगी है फिर से देखे इस फंदे उससे लेगे दो पंडे और यह ससाथ बनाया से उसी तरह हमने इधर के उसाइड भी लाश्ट प्रॉंगे को भारी बनाया थि expect Iowa विरूलत कर रहे और दोλεका बने का साथ खाता रहां मंद़ कर परक्षेिए एज पर और फंदे बंद करने के बाद एक उठाया呀 थेखे ऐक पंदे में आप ऐसे छोड़गे अ भादे इसे वाली से खुमा इतलेंसे हां सब्सक्रण फंदे एक ऊठायों एक दो एक भार ट्री ज़ाया यह सुथुब आ determ financially चार पाँच छे साथ आट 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 नौ दूस को हाँ है कि दस एक ग्यारह जो रेक्षिंट वाला जो हमारा पंद रहें गाँ है कि अंध्युन आट था श्र्वाम के टाहिए कि पीछे की साई आ गए हैं इसको हमने जो 12 फंदे यहां पर उखा इसको भी हमने इस फंदे से नहीं बुना क्योंकि यहां पर तब हमारी दो लाइन आ जाएगी चॉक्लेटी कलर की तो इसलिए अब हमने कलर यहां पर चेंज करना है तो यहां पर देखिए हम सेकंड कलर अपना ग्रीन लगा लेंगे अब ग्रीन कलर से एक ही फंदे को सभी सलाई को उल्टा उल्टा बनाएंगे जो उठाया हुग पंदा है इस पराम से आप उन ले हुआ है प्रेंट्सошंदेल के भी संदे को से आपको बना वांगे level no हो ने कङत निसलिए जो पार तुम्हाला बनते का उपन नहीं यह जो को दिखा आए है कैसे क्या झा आं इसलिए फ्रेंट्स मैंने इसकी सिलाई नहीं किया तरकि आप लोग को अच्छे से समझने आए क्योंकि दोनों रहता है तो आपको समझने में आसानी रहेगी अब देखें यह पार्ट तो हमारा यहां तक बन गया अब यहां से हम यहां यह वाला बना रहे हैं यह वाला यह देखेगा तो देखें हम यहां पर कॉंट करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस 11 12 13 14 14 15 16 17 18 19 Gore हो यहां फे टोटल हमारी यह दोनों कलर का मिलां के फीम इसी लाएंने बनाने अब दस हमारी जिस हमारे यह चोकलेंटी कलर कियता है थस हमारी यह ग्रीन क्लार की है यह तो टोटल हमारे यहां पर 20 लाइन आने चाहिए 20-40 जब आप 40 सलाई बनाएंगे तो यहां पर हमारी 20 लाइन आएगी सिंपल सिंपल इतना बनाने के बाद फिर मैं आप लोग को यह अंगूठा और पंजा बनाना बताऊंगे बिल्कूश सिंपल दोनों ये एक जैसा यहां तक बनेगा उसके बाद जब उपर हमाएंगे तो यहां पर चेंज होगा क्योंकि एक लेफ पैर का बनाली अंगूठा और पंजा बना लिया है दुसेरे पैर के मैं आप लोग को बताऊंगे अब देखे फ्रेंट्स हमने यह जितना मैंने आप लोग को बताया था इसकी कंप्लीट कर लिया है टोटल यहां पर हम तोनों कलर का मिला के काउंट करेंगे तो 20 लाइन हमारी यहां पर आई हुई है इतना हमारा यह वाला पार्ट यहां तक बन गया देखे फ्रेंट्स की मैं एक चीज का अपने ध्यान देना है आप लोग जब भी बनाईएगा देखे एक तरफ अंगुठा एक बार इस साइड रहेगा और एक पैर में इस साइड रहेगा दोनों एक ही जैसा नहीं बनाने आप लोग को सेम यहां तक तो एक ही जैसा बनेगा लेकिन जब हम यहां पर चेंज रहेगा और लेखे लेखे अब हमने रैट पेर का बनाना को सब्सक्राइल को डाइमान से को ही 되어 को झालते यहां को इस साइड चार में घ्वंद यहां ऑनगर सकते लेकिन दूसरे में आपको द्यान देना होगा कि अगर आपका अंगुठा इस साइड है तो पंजा इस साइड है और सेकेंड में तो अंगुठा इस साइड होगा पंजा इस साइड होगा बस यही ध्यान देना है आप लोग को इसमें बाकिसम सब एकदम सेम यहां तक इतना सेम दोनों पैर का एक ही जलसा बना है बस यही य यह देखे लेक फैर का है यानि بर कमने राय प्यार का बनाना मवन कारेंगे हम फैर्प करेंगे अंगुठे के लिए हम यहां पर टॉट अब हमने काट कर दीया है अब यहाँ पर हम अंगूठे के लिए पंदरफ अंदे निकालेंगे पंदरफ अंदे में हम अंगूठा बनाएंगे तो नॉर्मल से आपने इस d survival से आपको हमने इस इस कलर से बेस कलर जो हमने रखा है यह सॉक्स वाली उल को तो यहाँ पर हम सिर्फ 15 फंदे बूल लेते हैं नॉर्मल और हमने सिर्फ 15 फंदे को ये 10 से 12 सलाई बनाना है एक, दो, तीन, चार, पांच, माज़ने 10 से 11 हो गया 12, 13, 14, बंदर यहाँ पर देखिए, हमारे 15 फंदे हो गया है इस साइट का फंदा अभी हमने कुछ नहीं करना है सिर्फ इन ही 15 फंदे को हम अंगूठे के लिए बनाएंगे देखिए, आगे की साइट से सभी फंदे को हम सीधा-सीधा बनाएंगे और पीछे की साइट से सभी फंदे को उल्टा उल्टा बनाएंगे यह नॉर्मल से उल्टे सीधे की बुनाई करके हमने इसको देखिए जैसे हमने इतना बड़ा यहां पर अंगुठा इतना बनाया है यहां दोनों पैर का मेजरमेंट एक ही रहेगा यहां पर देखिए ऐसे फिर इतना बनाने के picture बनान से सभी करे आगे के साइट से सीदा सीधा से चाहि किसे उल्टा तो तीन बनाई कर लेते हैं थिर आप लोग को दिख्दे के से नंगठ गांट करे निए से तो हमने यह कितनी लाइन है यहां पर हमारे 11 दूनी 22 तो 22 सलाह आप颜़ की ह्यहां पgamए के बनाने के बाद अभी तक तो ॡशाया था सीधा था ग। अब हम क्या करना है हमने दो संदे का एक करना है यह नहीं पर दछेए दो संदे को एक साथ बोना हो फिर दो एक यह यह दो कए किया है जो का यह लाश्क में फंदा मारा बचे गा तो इसको नौर्मल एक फंदा बना लेगी अब देखिए आप एक दो तीन चाहर डुनी आठ एक दो तीन चाहर तीन गुझे चैत सांथ दुन शोधे 15 गन्त पंदर फंदे हैं यहां पर मारे हो गए तो देखें अब हमने क्या करना हिए यांपे 15 पंदक आधा हो गया आप हमारा यह देखी अंगुठा तैया रहा है यहाँ पर क्या करना है अपने एक सूई लेनी है अब देखे फ्रंट्स हम यह पीछे की साइड से यह देखिए हमने यह सून को सूई में डाल लिया है अधागे को कट कर दिया अब यहां से हमारे एक-एक फंदे करके हम देखिए सब सूई में उतार लेंगे कि यह देखिए हमने यह सारे फंदे को सूई पर उतार लिया अब यहां पर हमने ऐसे उनको ऐसे खीच लेंगे इस तरह किसे आप अंगोठे बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा अंगोठा है यहां पर गुलाई आएगी अंगोठे की अब यहां पर देखिए अब अब है अ फिर से में आप इसको पक्का कर लेंगे ऐसे उसी हो दंदों में डालके यह देखिए कितनी अच्छी गुलाई आई है अब इसको में पर छोड़ देते हैं एक बार आपने और पक्का कर लेना है अब इसको में पर छोड़ देते हैं बाद में हम इसके अंगोठे की सिलाई करेंगे लेकिन आप देख लिए जी आगे की साइट से इसकी कितनी अच्छी गुलाई आएगी अब हम पंजा बनाएंगे तो इसके लिए देखिए हमने यहाँ से उन को जोड़ना है देखिए हम पीछे की साइट से से कंड कलर को यहाँ पर जॉइंट कर रहे हैं सभी फंदे को यहाँ पर बनाएंगे जलिए पीछे की साइट से बना के फिर बताते हैं देखिए फ्रेंट समागी की साइट आ गए तो यहाँ पर हमने टोटल 47 वंदे लिए थे तो 15 वंदे का मैने अंग उठा बनाया अब यहाँ पर हमारा 32 वंदा बचा है टोटल हमारे यहाँ पर 32 वंदे बचे हुए है तो 32 इस फंदे में हम पंजा बनाएंगे ठीक पंजा बनाने के लिए क्या करना है हमने यहाँ पर तीन फंदे को सेंटर में रखेंगे तीन फंदे को सेंटर में रखेंगे फ्रेंट्स बाकी के फंदे को हम पूनेंगे तो सबसे पहले हमने आपे दोनों साइट से देखिए यहा यहां पर देखिए फंदे कौम बनाते हैं यहां पर हमारे 32 फंदे만ए तो ऐसा इनकी बनाएंगे ताकर के संर्मारे तीन यहां लेहे हैं वे बड़ाबर फंदे रहे हैं सेंटर में आरे यह3 फंदे आने चाहिए था फंदे पंदर पंदर तीस तो देखे फ्रेंड्स एक साइड हमने यहां पर 14 फंदे रखने हैं और एक साइड यहां पर 15 फंदे रखने हैं सेंटर में हमारे तीन फंदे रहेंगे एक साइड हम 15 फंदे रखेंगे यहां पर देखे एक दो तीन चार पांच छे गटाई होगी तो देखें क्या करना है यहां से देखेंगे यह जो तीन फंदे है इसको हम दो फंदे को ऐसे उतारेंगे साइड वाले फंदे को इस सलाई पर लेंगे देखेंगे ऐसे वर इस बंदे को ऐसे घिराके फिर इसको मैं से पलक के ऐसे यहाँ पे इस तलाई में डाल करकelt कि तीन फंदे को अम र futuro हम रेके फ्रान्स हमने यहाँ आपे तीन फंदे को एक साथ बना लिया था उसके के बद सभी फंदय को मैं पर सीधा सीधा बना लेंगे फिर पीछय की साइड से सभी फंदो को मुट्ट रनाएंगे पीछ बनाएंगे घटाना नहीं सिर्फ ऑनाई करनी है उल्टली की देखिए तो उल्टा उल्टा बना के फिर आगे की साईड आते हैं अब हम आगे की साईड आगे है तो आगे की साइड से सभी फंदे को देखिए सीधा सीधा बनाएंगे आगे की साइट से हमने फंदे को कम करें हैं देखिए हम सभी फंदे के यहां पे सीधा सीधा बना किया रहे हैं एक फंदा और बनाएंगे अब देखिए फिर से यहां पे तीन फंदे का एक हो गई यह देखिए जो हमारी चोटी यहां पे चैन बनी हुई है पहले हमने यहां सबस्क्राइब दुक Cannon haiader एक यानि अगल बगल के फ़िर से तीन का एक करेंगे तो जब आप बनाएंगे यह जब पुन इनके परno 001 पे तर हूं यह चरह ले लेंगे तर समयान वंना एक पासी करेंगे तो तो यह हमारा फंदा पलटे का नहीं फिर से हम तीन फंदे का एक करेंगे दो यह हो गए एक साइट का इसके यहां पर यह तीन फंदे को हम एक सब बना देंगे यह देखें, तो कि यह हमारी यहाँ पर चैन बनते वह आई बाकी के फंदे को सीधा-सीधा और हम Ariya और स безопас rate सो Uboda बनाएंगे देखें फ्रैंड्स फिर से हमारी यह center में देखें यह चैन वाला आया है फंदा और side side के फंदों से अब हम यह देखिए फिर से अब यहाँ पे तीन फंदों का एक करेंगे तो यह दोनों फंदे को हम ऐसे उतार लेंगे पीछे वाले फंदे को इस सलाई पे ले लेंगे और यह सेंटर वाले फंदे को इस पे लेके और ऐसे पलट के यहाँ पे चैन बनाएंगे फिर से हम यहाँ पर तीन फंदे को एक साथ बना लिए बाकी के फंदे को सीधा-सीधा पीछे की साइट से सभी फंदे को उल्टा-उल्टा फिर यहाँ तक हम सीधा-सीधा बना के आते हुआ विल्टा उन्हां का अब देखें फ्रैंटस इस फंदे को उने आपके तीन का एक करते करते टोटल अब हमारे आप एफारफ वंदे बचे बत्तिस संदे से अथारफ वंदे बचे अब हमने आपके पोई फंदा गटाना बढ़ाना नहीं है अब क्या करना देखिए 18 फंदे टोटर है तो 9 फंदे हम एक सलाई में लेंगे और 9 फंदे एक सलाई में रहेंगे प्याले फंदे को में आज इस्टेज उतारा दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो देखे फ्रेंट्स नौफंदे इस तलाई पी इसको मैंसे पलट लेंगे सीधा वाला जो पाइट है यह हमारा अंदर की साड रहेगा उल्टा वाला जो पाइट है यह हमारा उपर की साड रहेगा अब यह आपके देखिए हमने तीसरी सलाई ले ली है और इन तीनों फंदों को अब अर्शारी दोनों सलाई की फंदों को हम बंद करेंगे देखिए दो फंदी को एक साथ बनाया, फिर से इस सलाई का एक फंदा लेंगे, एक फंदा इस सलाई का लेंगे और फिर ये आगे वाले फंदे को पीछे वाले फंदे के उपर से इसे उतार देंगे फिर से इस फंदे को देखे फ्रैंट्स हमने इसको ऐसे पूरी फंदे को बंद कर लिया जैसे आप लोग को बताया था अब हम यह पे इसको पलटते है और पंजे का देखिए कितना अच्छा यह बनके आया है लेकिन अभी हम इसको उल्टा रखेंगे क्योंकि हमने इसके सिलाई करनी है तो सबसे पहले हमें आप अंगुठा की सिलाई करेंगे अंगुठे की सिलाई सिर्फ आपने ऐसे नॉर्मल करनी है तो सोही में हमारा पहले से नागा पड़ा हुआ है मैं आप लोग को अंगुठा और पंजे की सिलाई करके दिखा रहे हूं उसके बाद बताऊंगे नॉर्मल ही सिलाई आपने करनी है जैसे हम करते हैं रागा फसने ना पाए हमारा करते हैं करते हैं कि यहां तक सिलाई कर लेते हैं देखिए फ्रेंट्स इसके अंगुटे कि हमने सिलाई कर ली है अब द्धागी को हम यहां से कट नहीं करें देखिए यहीं से हम यह पंजे की सिलाई करेंगे तो इसको हमने ऐसे बराबर किया अब यह देखिए यहां से हमने इसको ऐसे ले लिया अब हम पंजे की सिलाई ऐसे यहां तक नॉर्मल हम कर लेते हैं पंजे की सिलाई करने के बाद अब देखिए इसकी सिलाई कैसे करनी एक मिनट आप लोग देख लिए यह देखिए इसको आपने बराबर में पकड़न है जैसे जो कलर पर नहारी पर दारी आनी इंचे इकदम बराबर इसकी सिलाई करनी हमने यह तक फिर यहां से एसे सिलाई करनी सिलाई तक यह नंगूठं और पंजे के सिलने के के बाद फ irgendwas को दिखााथि है इसको मैं अपर बीदिदा सब्सक्राइब इसको में पहला पहले हैं नुर्मल हम इसके बने जैसे आप बहुत ही अच्छा यह बनके आया है बहुत इजी है बनाना फ्रेंड्स यह देखिए जो आप लोग यहाँ पे एडी वाला पार्ट है यह है और यह फूरी एंकल लेंद्स तट है तो किता खुबसूरत बनके आया है आप ज़रूर इसको ट्राइब करें यह देखिए वीडिय लोग आप लोग जादा जादा लाइक करें शेयर करें नहीं चैनल पर सब्सक्राइब करें थैंक यू